नमस्कार साथियों, कैसे हैं सभी लोग। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। हम PYQ series चला रहे हैं। PYQ series में गतिमान आवेश और चुंबकत्व हम लोगों ने ये सीखा, हम लोगों ने ये भी सीखा, हम लोगों ने आंकिक प्रश्न भी देखे और इसके बाद में हमारा अगला सवाल जो है वो है कि दो असीमित लंबे समांतर तार हैं जिनके बीच में जो है <clears throat> जिनमें अपने आप में धारा प्रवाहित हो रही है और वो भी एक ही दिशा में हो रही है। अब इनके बीच में लगने वाले बल की जो है गणना करने के लिए सूत्र व्युत्पन्न करना है और एक एम्पियर धारा को परिभाषित करना है, एम्पियर का नियम लगाना है। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। हमारे पास में पहला तार है, इसमें से मान लेते हैं धारा I one प्रवाहित हो रही है। दूसरा तार है, इसमें से मान लेते हैं धारा आई टू प्रवाहित हो रही है। हम लोगों ने एक बात और मानी कि इन दोनों के बीच में जो दूरी है वो कितनी है, आर है। इसके बाद में जो है हम पहले, अ, एम्पियर का परिपथीय नियम लगाएंगे और एम्पियर के परिपथीय नियम लगाने के लिए एक बंद लूप की गणना कल्पना करना है। एक बंद लूप बना लीजिए भैया, ये है हमारा बंद लूप और इस बंद लूप की जो त्रिज्या है वो कितनी है, आर हो गई। तो यहाँ पर एक बिंदु मिल गया P और यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए क्या करेंगे, हमको पता है close integral B dot D L बराबर म्यू नॉट गुणा I one, क्योंकि इस तार के कारण जो है चुंबकीय क्षेत्र लग रहा है। और यहाँ पर हो जाएगा, देखिए integral D B D integral D L हो जाएगा टू पाई आर और यहाँ पर हो जाएगा बी गुणा टू पाई आर बराबर म्यू नॉट गुणा I one, mu naught गुणा I one, या हम बोल सकते हैं बी का मान हो जाता है म्यू नॉट बटा टू पाई और यहाँ पर हो जाएगा I one बटा आर, या फिर हम इसको और भी बोल सकते हैं म्यू नॉट बटा फोर पाई, हम लोगों ने दो का गुणा नीचे किया, दो का गुणा ऊपर कर देते हैं, टू I one बटा आर। अब हमको क्या पता चल गया कि P पर जो है चुंबकीय क्षेत्र कितना लगा। आगे पता करना है उसकी दिशा क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा P1 पर क्या होगी। इसके लिए हम दाएं हाथ के अंगूठे का नियम यहाँ रखा है हम लोगों ने अंगूठा, ये हो गई धारा की दिशा। जब हम अंगूठा बंद करते हैं तो P पर बिंदु अंदर जाता हुआ हमारी उंगलियों को प्रदर्शित करता है, इसलिए यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र B बन गया अंदर की ओर जाता हुआ। अब क्योंकि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र भी है और विद्युत धारा का प्रवाह भी हो रहा है, तो हम लोगों को यहाँ पर बल निकालना चाहिए। बल निकालने के लिए जो है हमारे पास में सूत्र क्या है भाई, हमारे पास में बल निकालने का सूत्र है F बराबर I D L बी साइन थीटा। अब यहाँ पर जो है देखिए डी एल और बी इन दोनों के बीच में, तो यहाँ पर जो है हो गया एफ बराबर, एफ बराबर आई वन नहीं आई टू, ठीक है, तो एफ बराबर आई टू और डी एल को जो है हम लोगों ने एल ले लिया, आई एल, और बी का मान कितना है, तो बी का मान है mu zero by four pi और यहाँ हो जाएगा टू आई वन और साइन थीटा हो जाएगा नब्बे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र अंदर जा रहा है और विद्युत धारा का प्रवाह ऊपर हो रहा है। अच्छा, बल की दिशा निकालना है तो कैसे निकालेंगे? बाएं हाथ का नियम। बाएं हाथ के नियम में जो है हम आ, अपनी जो है तर्जनी को चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में और धारा की दिशा में हम अपनी मिडिल फिंगर यानी कि मध्यमा को रखते हैं और अंगूठा हमको बल की दिशा दिखाएगा। ये देखिए, ये हो गया चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ये हो गई धारा की दिशा और बल लग रहा है अंदर की ओर। तो ये बल को की दिशा भी हमको समझ में आ गई और बल का परिमाण कितना हो गया, बल का परिमाण हो गया F बराबर, अच्छा F प्रति L, यहाँ पर बटा L करते हैं, यहाँ पर भी बटा L करेंगे तो हमको प्रति एकांक लंबाई में लगने वाले बल का मान मिल गया और ये हो जाएगा mu zero by four pi और यहाँ हो जाएगा दो गुणा आई वन आई टू और बटा आर, यहाँ पर आर आता है। ठीक है, यहाँ तक की बात हमको जो है समझ में आ गई। अब यहाँ पर देखेंगे कि एक एम्पियर को परिभाषित कैसे किया जाए। यदि हम लोगों ने मान लिया कि दोनों धाराओं का मान I one और आई टू और दोनों का धाराओं का मान एक एम्पियर है, ऐसी स्थिति में यदि इनके बीच की जो दूरी है आर वो एक मीटर हो तो दोनों के बीच में लगने वाला बल कितना हो जाएगा, F बराबर F बराबर mu zero by four pi और यहाँ पर हो जाएगा टू। ठीक है, और यहाँ से हो जाता है बल का मान F बराबर दो गुणा दस के घात ऋण सात और न्यूटन। इस तरीके से अब हम एक एम्पियर करंट को, एक एम्पियर धारा को परिभाषित करते हैं कि यदि दो, दो तारों पे जिसकी बीच की दूरी आर मीटर हो, एक समान धारा प्रवाहित हो रही हो एक ही दिशा में और उनके बीच में लगने वाले आकर्षण बल का मान दो गुणा दस की घात ऋण सात न्यूटन हो तो दोनों तारों से प्रवाहित होने वाली धारा को हम एक एम्पियर धारा कहेंगे। और इस तरीके से हम लोगों ने इसका भी उत्तर दे दिया। मिलेंगे हम अगले वीडियो में एक नए प्रश्न के साथ में, और तब तक के लिए धन्यवाद।